आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल पर। फ्रेंड्स, diwali आ रही है और हम लोग अपने घर को डेकोरेट करने के लिए महंगे महंगे कैंडल कोस्टर्स खरीदते हैं। तो मैंने सोचा क्यों ना आज इसे कबाड़ से घर पे ही बनाया जाए। तो देखिए आगे। ऐसे cardboard बॉक्स तो सभी के घर पे होते हैं और मेरे घर पे भी है और diwali की सफाई में हम सब इसे फेंक देते हैं। तो क्यों ना इसको फेंकने से पहले इसमें कुछ आइडिया लगाकर कुछ बनाया जाए। तो मैं इसमें अपना दिमाग लगाई हूँ और इससे बना रही हूँ candle coaster, जो कि diwali में घर को डेकोरेट करने के बहुत काम आएगा। और ये कोस्टर्स जिस टाइप का मैं बनाऊँगी तीन सौ, चार सौ, पाँच सौ इस इस रेंज में मिलते हैं मार्केट में। तो मैंने सोचा कि क्यों ना कम से कम पैसे में इसको बनाया जाए और पचास रुपए के सामान में पचास रुपए से भी कम का सामान लगेगा और इतने में हमारा खूबसूरत सा candle coaster बन के तैयार हो जाएगा। तो मेरे पास ये मोटा वाला cardboard का बॉक्स है। अगर आपका बॉक्स पतला है तो उसको डबल करके आप चिपका सकते हैं फेविकोल से या ग्लू से। तो इस पे कोई भी आप डिज़ाइन ड्रॉ कर लीजिए। और मैं यहाँ पे दो डिज़ाइन बना रही हूँ क्योंकि मैं दूसरा वाला भी बनाऊँगी, बट अभी मैं सिर्फ एक ही बना के दिखाऊँगी। दूसरा वाला भी मैंने कट करके रख लिया है, उसको मैं बाद में बनाऊँगी। और ये जिस टाइप का भी आपको डिज़ाइन बनाना है उस टाइप के जो भी आ, मतलब फूल पत्तियां हैं वो सब आप cardboard से ही कट करके रख लें पहले, और फिर उसको हम फेविकोल से स्टिक कर लेंगे। जैसा आपका बेस बनना होगा वैसा बेस आपका रेडी हो जाएगा। तो ये देखिए मिड में लगाने के लिए मैंने पांच पंखुड़ियाँ कट करी हैं, बट ये थोड़ा सा बड़ा हो गया है। बड़ा हो जाए तो हमको मतलब सर्कल के अंदर ही सेट करना है, तो इसको हम थोड़ा सा ऊपर से राउंड शेप दे देंगे तो ये छोटा हो जाएगा। और इसको छोटा करके फिर सर्कल के अंदर हम सेट करके फेविकोल से इसको पेस्ट कर देंगे। पता है फ्रेंड्स, बचपन में भी मुझे ऐसी सब चीज़ें, Creativity का बहुत शौक़ था, बट उस समय ना तो इतनी चीज़ें अवेलेबल थी और ना ही उतना आइडिया था। तो अब फिर से एक बार Creativity का जो मेरा हुनर है वो जाग रहा है। और ये मैंने ले लिया है वाइट सीमेंट, और वाइट सीमेंट का मैंने पतला सा घोल बना लिया है। और जो भी हमने पंखुड़ियाँ काटी थी उसको हम फेविकोल के हेल्प से स्टिक कर लेंगे। ये देखिए एक ब्रश से हम फेविकोल लगाएंगे और उसको स्टिक कर लेंगे। सारा कुछ स्टिक करने के बाद जो हमने वाइट सीमेंट का घोल बना के रखा है, पहले हम एक लेयर उसकी अच्छे से सारे पे लगा देंगे।
अब सेकेंड लेयर, फर्स्ट लेयर सूख जाने के बाद हम सेकेंड लेयर में जो घोल लगाएंगे वो थोड़ा सा थिक बनाएंगे, मीन्स थोड़ा सा गाढ़ा गाढ़ा सा घोलेंगे और फिर उसको अच्छे से ब्रश के हेल्प से उसको भी लगा देंगे। देन, अ, जो, अ, सुतली आती है ना, सुतली भी बहुत लोग कहते हैं, या डोरी होती है जो सूत वाली जो डोरी होती है, ये देखिए ब्राउन कलर की होती है, इसको हम फेविकोल के हेल्प से जो इसके किनारे हैं उन पे लगा देंगे तो उससे काफ़ी अच्छी फिनिशिंग आएगी। और फिर हम इसको कलर भी कर लेंगे तो ये बहुत अच्छा सा शाइनिंग लुक वाला हो जाएगा। ये देखिए बीच में मैंने चारों तरफ सूत वाली डोरी लगा दी है। अब मैं इसको किनारों किनारों पे लगा रही हूँ। तो ये फेविकोल से भी अच्छे से चिपक जाता है, अदरवाइज़ ग्लू गन के हेल्प से भी आप चिपका सकते हैं। तो ये देखिए सारा स्टिक कर दिया है मैंने। अब इसको मैं एक से दो घंटे सूखने के लिए रख दूंगी। देन इस पे हम करेंगे कलर। सूत की डोरी लगा देने से काफ़ी अच्छी फिनिशिंग आती है। वैसे तो ये लिपन आर्ट से बनाया जाता है, बट लिपन आर्ट थोड़ा आपको महंगा पड़ जाएगा। तो अगर लिपन आर्ट भी आप नहीं ले सकते हैं तो आप देखिए मतलब बीस रुपए की सूत की डोरी का बंडल आता है और उस बंडल में पचास से साठ मीटर रहता है और यहाँ पे हमारा आधे मीटर में ये चीज़ बन गया है। तो सोचिए कितने कम इन्वेस्टमेंट में हमारा ये बन रहा है। और ये देखिए अब हम इस पे बेस पे जो ब्लैक बेस है उस पे हम कलर करेंगे। ये स्क्रबर जो बर्तन धोने वाला होता है ना, ये आ, मतलब श्योर कर लें कि वो ड्राई हो, गीला नहीं होना चाहिए। और उस पर थोड़ा सा आप कलर लगाएंगे और इस तरह डैब डैब करके पूरे ब्लैक बेस पे आप कर देंगे तो ये एकदम से मेटेलिक लुक क्रिएट हो जाएगा। देन इसको और खूबसूरत बनाने के लिए हम इस पे पेस्ट कर सकते हैं मिरर्स। तो मिरर पेस्ट करने का सबसे अच्छा तरीका ये है कि पहले आप मिरर को ऐसे ही रख लें कि कहाँ कहाँ पे आपको मिरर स्टिक करना है। देन आप वन वन से उठा उठा के उनको वहाँ फेविकोल लगा के या जो भी ग्लू है वो लगा के पेस्ट करते जाएं। और फाइनल मेरा candle coaster रेडी हो गया है। अब हम इसको ड्राई करने देंगे। ड्राई करने के बाद ये देखिए अब मैं इसमें कैंडल भी जला के आप दिखा को दिखा रही हूँ कि कैसा लुक आएगा इसका, कितना सुंदर लुक आ रहा है। इसको आप अपने लिविंग रूम में सेंटर टेबल पे या बेडरूम में आप कॉर्नर पे बैठ के कहीं भी आप इसको डेकोरेट कर सकते हैं और अपने घर के डेकोरेशन को इन्हेंस कर सकते हैं, वो भी सिर्फ 20 से 30 रुपए के सामान में। वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। अब मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में कुछ नई चीज़ों के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।